हेलो व्रीवन वेलकम तू फामेसी क्लास में हूँ विशाल और आज हम फामेसी के बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंट्रेस्टिंग टॉपिक को कवर करेंगे तो हर जगह आपका सस्पेंशन और इमल्सन के डाउट और कॉंसेप्ट कई बार क्लियर नहीं होते हैं यह बार क्लियर हो जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है तो हम ऐसे 10 पॉइंट की उपर बात करेंगे सस्पेंशन और इमल्सन के बारे में जिससे आपको थेओरिटिकल क्वेश्चन भी एक्जाम में आता है या आपसे कोई पूछता भी है कि इमल्सन सिस्पेंशन क्या होता है तो बहुत आसान तरीके से एक्स्प्लैंड कर सकें तो हम समझते हैं सस्पेंशन और इमल्सन सिस्टम है क्या यह तरीके का डोजस फॉर्म है तो डोजिस फॉर्म है, तो suspension और emulsion, biphasic concept क्या है, heterogeneous क्या है, किस तरीके से इसको prepare करते हैं, कौन सी चीज इसको stable रखती है, क्यों इसको prepare किया जाता है, यह सारी चीज़े हम देखेंगे, और 10 points कैसे difference हम पढ़ेंगे, जिससे आपको easily exam में बड़ा questions जो आ भी जाए, तो आप हम देखेंगे difference क्या है, तो सबसे पहले हम इसको common concept से समझते हैं, मान के चलो, आपके पास में एक beaker है, और इस beaker में आपका water as a liquid है, as a solvent, यदि आप इसमें sugar के particles, sucrose add करेंगे, तो क्या होगा, कि आपके जो sucrose particles हैं, इस water में dissolve हो जाएंगे, यस, आप मान के चलो, इसी beaker मे आप sucrose के water ना add करके, आप इसमें बहुत छोटे-छोटे rate के particles को add कर रहे हैं, तो क्या rate के particles, जो dust particle है, वो क्या इसमें dissolve होंगे, answer नहीं, तो ये dissolve नहीं होंगे, लेकिन आपके जो rate के particles हैं, वो तो है solid, और तीसरा एक और हमें example देखें, यदि मान के चलो, इसी beaker में water है, और आप इसमें oil की droplets, जो normal oil घर में यूज़ करते हैं, उसको भी add करेंगे, तो क्या वो इसमें dissolve होंगे, answer है नहीं, तो आपका जो suspension और emulsion होता है, जैसे हमने बात की rate और oil की, और ये liquid system है, तो एक बार हमने rate के particles लिये, solid और एक बार हमने लिया oil, और इसमें उनको mix करने की causes की, तो उसके लिए हम एक word बोलते हैं, टर्म बोलते हैं, disperse किया हमने, तो ये disperse जब किया इसमें, तो वो disperse नहीं हुए, तो इसी system को हम बोलते हैं, suspension और emulsion, कौन से जो आपका rate और oil वाला system था, लेकिन आपको पता है, कि आप यदि rate के particles को, या dust के particles को इस liquid में add कर द तो इस तरीके से doses form कैसे हुआ ही, तो क्यों इसको बनाने की जरूरत पड़ी, जब हम सुगर के particles को इसमें add करते हैं, तो वो तो easily अच्छे से mix हो गया, घुल गया, dissolve हो गया, तो suspension और emulsion बनाने की क्यों जरूरत पड़ी, तो हाँ, जैसे हमने rate के particles, मान के चलो, वहाँ drug particles है और oil की जगा हम drug globules ले लें, globules उसके लिए बोलते हैं, तो इस system में हम उनको वैसे ही disperse कर दिया, लेकिन इनको हम क्या करते हैं, stable form बनाते हैं, stability प्रोवाइड करते हैं, तो ये mixed form नहीं होते हैं, मतलब ये एक तरीके से dissolved नहीं होते हैं, ये अलग-अलग होते हैं, लेकिन system को हम stabilize करते हैं, इसलिए कई बार जब इनकी definition जब आप पढ़ते हैं, चाहे emulsion और suspension तो ये दोनों जो है liquid doses form की category में आते हैं, सबसे पहले, क्योंकि ज़्यादा तर आपके emulsion और suspension जो है, liquid doses form है, क्योंकि liquid में हम solid और उसको dissolve करते हैं, अभी difference को भी देखने हैं, अभी कुछ common terms कौन समझते हैं, तो इसलिए इनको biphasic बोला जाता है, क्योंकि rate water में dissolve नहीं होगी, लेकिन हमने एक system ऐसा बनाया कि वो long duration तक stable रहे, तो जरूरी क्यों है, इसको एक बार discuss कर लेते हैं, कई सारे जो drug के particles होते हैं, और oil globules होते हैं, यदि मान के चलो उनको solubilize कर भी दिय तो उनमें कई सारी stability problem आती हैं, pharmaceutical point of view से, pharmacy के point of view से वो एक बहतर doses form नहीं होते हैं, तो उनका suspension और emulsion form जब बनाया गया, और जब उनकी stability देखी, तो वो long duration तक ज़्यादा अच्छे doses form होते हैं, और उनसे जो therapeutic effect हमको मिलने चाहिए, वो अच्छे होते हैं, इसलिए system को हमको suspension और emulsion form में design गरना पड़ा, तो अब इनको हम बोलते हैं, biphasic और heterogeneous system, तो biphasic और heterogeneous दौनों system आपके suspension और emulsion, तो suspension आपका क्या है, वो rate particles, drug particles को हम imagine कर लें, और water आपने, लेकिन वो dissolve नहीं हो रहे, तो इस तरीके के system को suspension, और oil की droplets आपने पानी में distribute किये, तो वो emulsion system हो गया, इस तरीके से आपको धियान में रखना है, दौनों biphasic system हैं और heterogeneous हैं, तो इसलिए उनको बोलते हैं, क्योंकि वो आपका एक phase, आपका rate particles, drug particles, oil वाला और दूसरा phase आपका, यह solvent जो आपने लिया, इसलिए इसको biphasic बोलते हैं, मतलब two phase system इसको बोलते हैं, और heterogeneous, तो आप define करेंगे जब भी emulsion, suspension क्या है, biphasic system है, क्यों है, क्योंकि इनमें दो phase होते हैं, तो उन phase को हम internal और external phase भी बोलते हैं, जो कम quantity में होता है, solid और oil droplets, oil droplets की जगह, कई बार oil हम ले ले लेते हैं, और उसमें water droplets, या water soluble drugs हो जाती हैं, तो आपका वो, जो है, oil and water, water and oil emulsion इस तरीके स आप करस्पर्जन होता है, तो ये इनको सिस्टम भी बोलते हैं, तो examination में, competitive exams में आपको इस नाम से भी बूचह सकते है, disperse system क्या होता है, course dispersion क्या होता है, to course dispersion में आपके emulsion or suspension आते, ठीक, तो coarse dispersion, disperse system, biphasic system, heterogeneous system इनको बोलते हैं अब इनमें जो internal phase और external phase होता है इनमें two phase होते हैं इसलिए इनको biphasic, internal और external तो internal phase को discontinuous phase भी बोलते हैं तोकि यह बहुत कम quantity में है, discontinuous लेकिन पूरे में continuous जो है आपका solvent system होता है तो उसको हम external और continuous भी बोलते हैं या तो dispersion medium भी बोलते हैं और यह dispersed phase कहलाता है और applications देखें तो stability बढ़ाने के लिए जो आदर समय तक आपका dosis form इस्थिर रहे bioavailability बढ़ाने के लिए, bioavailability हमारा purpose क्या होता है जब हमने orally drug को लिया या किसी भी root से लिया तो उसका maximum concentration आपके blood में जाए तो वो कहलाता है bioavailability कि availability उसकी कितनी है blood circulation में और target area फिर mask करना bitter taste वगरा को mask करने के परपस से यह develop किया गया अब समझते हैं difference को आपको यह concept clear हो गया होगा तो simple तरीक से लेखें कि solid particles को liquid में disperse करते हैं तो bifasic system in which the solid particles are suspended into the liquid medium is called the suspension और emulsion क्या है आपका liquid को liquid में ही हम disperse करते हैं ध्यान रखना तो liquid globules are dispersed into the liquid medium is called the emulsion system अब हमने बोला कि red के particles हैं oil है वो तो stable है नहीं तो in drug system को in doses form को हम stable बनाते हैं तो stability के लिए हम इसमें जो agent use करते हैं suspension में वो कहलाता है आपका suspending agent ठीक है तो suspending agent में कई सारे agent आ जाते हैं आपके आपका bentonite, bigam इस तरीक से फिर आपका emulsifying agent emulsifying agent हम यहाँ पर use करते हैं जैसे मान के चलो आपका यह एक doses form है तो यह आपका drug particles है उसमें और यह आपका solvent system है तो यह क्या करता है एक आपका suspending agent यह solvent और आपके उस particle के बीच में एक कड़ी का काम करता है जिससे वो system आपका stable बन जाता है ठीक है फिर आपका emulsifying agent में भी emulsion आपके oil और liquid के बीच में एक stability का गाम करता है जिससे वो एक stable system बन जाता है तो उसमें जो problem होती है settling की जो नीचे बैठता है particles और आपका oil में creaming की problem वो solve हो जाती है तो इस तरीके से हम यह different second suspending agent as a stabilizer यूज करते है इसमें पर emulsifying agent इसमें हम यह use करते हैं कई बार students को doubt होता है कि जब यह solid or liquid mix नहीं हो रहा है यह liquid or liquid mix नहीं हो रहे तो उनको क्यों prepare करना होता है तो generally यह normal liquid doses form में दूसरे doses form में उतने जादे stable नहीं होते है इसलिए हमको इनका suspension और emulsion form तयार करना होता है और इसमें suspending agent और emulsifying agent हम बात करते हैं और यदि हम approximately यदि हम बात करें suspension में third point particle size की बात करते हैं तो यहाँ पर हम particle use करते हैं drug solid form में है तो particle size 0.5 से 5 micrometer या तो micron भी बोल सकते हैं हम इसको unit उसके हम बोल सकते 0.5 से 5 micron के particles को हम यूज करते हैं यहाँ पर आपका जो globule size रहता है वह तो आपका 0.25 से 25 micrometer का आपका globule size होता है liquid का size होता है फिर हम बात करते हैं आपके suspension को हम divide कैसे कर सकते हैं mainly ऐसे तो बहुत सारी टेक्निक होती है लेकिन difference में आपको बता सकते हैं तो flocculated and defloculated suspension अब suspension के दो टाइप है flocculated defloculated इसको समझते है sort में इसका एक video भी है जो मैं description में आपको provide करा दूँगा flocculated का मतलब होता है groups में होना particles को defloculated मतला होता है कि particles का separate entity में होना तो यह defloculated suspension जो particles group में होंगे तो वह तो बहुत तेजी से नीचे बैठेंगे न हम इनको floccules क्यों बना रहे हैं तो flocculated suspension इस तरीके से design किया जाता है कि इनमें loose aggregation होता है hard aggregate नहीं होते हैं इसलिए suspension safe well before use हम बहुते हैं कि वह easily redisperse हो जाए defloculated suspension मेंना नंसे defloculated suspension में हम फ्लोकुलेटिंग agent नहीं यूज करते हैं फिर इसमें type की हम बात करें तो इसमें oil in water emulsion होतई वoint in oil emulsion होता है मतलब oil जो पहले लिखा रहे था वो कम quantity में होता है जो बाद में लिखा रहे था ज्यादा quantity में होता है ।का मतलब हम बात करें oil and water emulsion की मतलब आपकी जो drug है oil form में है बहुत कम quantity में जिसको आपने water में dissolve, disperse कर दिये तो oil and water emulsion और यहाँ पर आपका water and oil emulsion दो तरीके से हम इसको divide कर सकते हैं फिर आपका suspension और emulsion की evaluation test क्या हो सकते कैसे हम पता लगाए कि suspension और emulsion कौन से type का है तो आपके suspension में उतने test not available but आप बता सकते sedimentation method, sedimentation क्या होता है, particles का settle होना जिसे दो suspension आपके पास में रखे हैं, तो flocculated group में है तो settling rate क्या होगा जब group में होगा, flocks तो fast होगा और आपके जो deflocculated suspension है, उसमें settling rate कम होगा तो sedimentation की जो rate होगी, वो किसमें होगा, flocculated में fast होगा, deflocculated में slow होगा तो normal आपके सामने रखा है, जिसमें particles तेजी से आके बैठेंगे, that is deflocculated तो हम उसको बता सकते है, test जो होता है, evaluation के लिए suspension के लिए, sedimentation है, नाम के लिए, ये समझाने के लिए आपको बता है फिर हम इसमें जो emulsion को identification के लिए test होते हैं, वो dye test होता है, dilution test होता है, conductivity test होता है समझते हैं, जैसे dye test, dye मतलब क्या होता, coloring agent होते है अब माल के चलो, आपने coloring agent ले लिया, जो की oil soluble color है और आपको पता लगाना है कि emulsion oil in water है कि water in oil है तो oil soluble dye-huckable oil को color करेगी, तो यदि बहुत कम quantity में point point आपको colored दिख रहा है, इसका मतलब कि internal phase जो है आपका oil है तो oil in water emulsion है, यदि पूरा background उसका बहुत ज्यादा पूरा colored हो जाता है, तो इसका मतलब क्या है कि पूरे background में ज्यादा तर oil है, बहुत कम quantity में water है तो dye test हो गया, dilution test में यह होता है, आप क्या करेंगे, यदि मानके चलो, आपने oil के droplets डाले है और उसमें अपने water add किया, तो oil के droplets दूर दूर होंगे बॉर ज्यादा डालते तो और जादा है और ज्यादा डालने से यदि बन के चलो वह या वाटर हम बोलते हम वह बहुत-चारादा ऐह में बहुत-चार कौन्टिटीमें ऑछ-फियू कर श्यवस्व राउ हडी तो कोई डिफ्रेंस उसमें नहीं तो दाइलीट करते जाएंगे तो ऑँटरि अपना से इनमे तो बहुत सारे पाइंगे तो थाुटिस तसदिए खुस्ति अपनुय क्यों तरब क्यों देशंग पिर नेक्स्ट पॉइंट जो आपको बताने है कि कौन वह सी मेथेड से हम सस्पेंशन और इमलसन को बना सकते हैं तो सस्पेंशन बनाने की मेथेड ट्राइचुलेशन मेथेड होती हैं इसमें सिंपल पेस्टेल मोटार मेथेड यूज करते हैं और इसमें आपका जो इमलसन है उसमें वेट गम मेथेड ड्राइगम मेथेड बॉटल मेथेड होती हैं वेट गम मेथेड ड्राइगम मेथेड बॉटल मेथेड आप इलैबोरेट तरीके से भी पढ़ सकते हैं इसमें प्रॉबलम क्या आती है तो इसमें प्रॉबलम क्या आती है दोनों में हम बात करें तो suspension इमल्सन में जो प्रॉबलम आती है storage के duration में तो इसमें हार्ड केक बनने की chances होते है जैसे suspension दीरे दीरे बैटेंगे तो पार्टिकल्स आपस में क्लॉग हो जाते है तो वो क्या बनाएंगे हार्ड केक समें मेन प्रॉबलम योथ है और इसमें हम देखने हैं, तो आपका oil density काम होती, धीरे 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 वो ऊपर आएगा, तो इसको हम बोलते हैं, तो इसमें creaming एक problem होती है, तो most problem occurred in the emulsion that is creaming, फिर एक और हम पॉइंट बताएंगे की, freezing की अधी हम बात करें, during the storage condition, इनको बहुत जादा freezing नहीं करना है, बहुत आपके emulsion का crack हो जाना, oil अला हो जाना, water अला हो जाना, फिर हम बात करते हैं, इसमें 9th point की, एक example की बात करें, तो आपने देखा होगा की emulsion, आपका जो suspension है, जादा तर ये और emulsion जो है liquid doses form है, लेकिन technology इतनी जादा developed हो गई है, कि आज की डिट में emulsion और suspension की other doses form भी available है, तो तो आप एक difference ये भी point बता सकते हैं, कि most of the lotions are available in the form of suspension, most of the lotions available in the form of suspension, कई सारे जो lotions होते हैं, वो आपके suspension, lotion भी doses form है, कई सारे lotions जो होते हैं, suspension के form में available, फिर आप इसमें example बता सकते हैं, कि most of the creams are available in the form of emulsion, तो इसमें जादा तर lotion और इसमें जादा तर आपकी cream, तो क्रीम में जैसे, आप देखेंगे, कि जो गर्मी हो में हम यूजे करते हैं, उन क्रीम को हम क्या बोलते हैं, आपका oil in water emulsion, मतलब उसमें oil की quantity कम रहेगी और water की quantity जादा रहेगी, और cold cream में क्या होता है, cold cream में जो हम ठंडियों में यूजे करते हैं, उसमें क्या होता है, oil क कॉंटिटी ज्यादा होती ही तो वो कौन सा इमल्सन होता है वोटर इन ओड तो यह नाइंध एक्जाम आपका नाइंध पॉंट में मुस्ट अप्ट अब लोसं अब लेबल इन इन फॉम आप एमल्सन फिर एक्जाम्पल आप दे सकते हैं कि एक्जाम्पल इसमें जो निवे गजंपल बता सकते हैं पैरसी क्रीमर्सन और इमल्सन में आप एक्जाम्पल बता सकते हैं लिक्विट पेरा अनम आप तो यह 10 पॉइंट्स प्ईनियंगे कि कई सारी चीज्जह आपको कवर वेंगी ठीओरी के पॉंट तो समझ में भी आ जाएगा आपको तो सबसे इंपॉर्टेंट हो था concept clear होना बाइफेजिक इनको क्यों बोला जाता है दो फेज हैंके जो की missable नहीं होते हैं लेकिन हम उनको एक system से mix करके रखते हैं जिससे उनकी stability long duration तक मिलती है तो ये चीज़े आपको ध्यान में रखनी है तो ये 10 points आप बताएंगे तो आपको अच्छे नमर मिलेंगे जाधतर आपको books में और कई सारी slides आप जब सर्च करेंगे तो 10 points नहीं मिलेंगे आपको तो इन 10 points को आपको अच्छे ध्यान में रखना है कैसा करता हूं आप लोगों को सस्पेंशन और इसली समझ में आया होगा और आपसके नोट्स बना ले ओल दे बेस्ट थैंक यू